तो स्वागत है और यह लेक्चर संख्या बयालीस है और हम वेक्टर स्पेसेस पर अपनी चर्चा कंटिन्यू करेंगे। विशेष रूप से आज हम Vector Spaces के आधार तथा Vector Spaces के Dimension के बारे में भी बात करेंगे। तो बस पिछले लेक्चर को याद करने के लिए तो हमने देखा है कि ये वेक्टर इन तीन वेक्टरों का सेट एक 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 और एक एक शून्य एक शून्य शून्य एक शून्य एक, यह चार वेक्टर are तीन का स्पैनिंग सेट बनाते हैं, जिसका अर्थ यह था कि इस वेक्टर स्पेस का कोई भी एलिमेंट तीन है। हम इन चार वेक्टरों के एक लीनियर कॉम्बिनेशन के रूप में लिख सकते हैं। यह हमने पिछले लेक्चर में इस आर्ग्यूमेंटेड मैट्रिक्स की मदद से देखा है, जिसे हम इस लीनियर कॉम्बिनेशन से इस we एक वी दो के साथ वी तीन के बराबर प्राप्त कर सकते हैं। और इस आर्ग्यूमेंटेड मैट्रिक्स से जब हम इस रो एशलोन फॉर्म को रिड्यूस करते हैं तो हम देखते हैं कि निम्नलिखित हैं, जो हमने देखा है कि ये तीन धुरी हैं। कॉलम एक में हमारे पास कॉलम दो में पिवट है, हमारे पास पिवट कॉलम तीन में भी एक पिवट है, जबकि कॉलम चार में पिवट नहीं है, और इसे हम फ्री वेरिएबल कहते हैं। इसलिए लैम्डा चार हमारे संयोजन में जब हमने लिया है लैम्डा एक के साथ इस वेक्टर के साथ दिया गया वेक्टर हम एक लैम्डा इस दिए गए वेक्टर के लिए हम दो, इसलिए हम इसे भी एक, भी दो, भी तीन और भी चार कहते हैं। और यह लैम्डा तीन भी चार भी तीन और लैम्डा चार भी चार इस दिए गए वेक्टर के बराबर है। भी जिसे हमने यहाँ लिया है भी एक और भी दो और भी तीन। तो इन सिस्टम ऑफ इक्वेशंस के साथ हम यह देखते हैं कि यह लैम्डा चार फ्री वेरिएबल है, फ्री वेरिएबल है, और इसका मतलब है कि हम इस लैम्डा चार को जो भी वैल्यू देना चाहते हैं उसे असाइन कर सकते हैं। इसलिए अब हमारे पास इस लीनियर कॉम्बिनेशंस को यहाँ देने की फ्लेक्सिबिलिटी है। इसलिए लैम्डा की एक अलग वैल्यू चुनना हमारे पास एक अलग लीनियर कॉम्बिनेशन है जो हमें बिल्कुल यही वेक्टर भी एक भी दो और भी तीन देगा। इसलिए यह एक स्पैनिंग सेट बनाता है क्योंकि कोई भी वेक्टर, कोई भी आर्बिट्रेरी वेक्टर जिसे हम इस आर तीन स्पेस से चुन सकते हैं और इनमें से दिए गए एक लीनियर कॉम्बिनेशन चार वेक्टर के रूप में लिख सकते हैं। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि इस फ्री वेरिएबल के कारण हमारे पास एक नॉन यूनिक रिप्रेजेंटेशन है। इसलिए जब हमारे पास एक फ्री वेरिएबल होता है तो हम इस लैम्डा चार को कोई भी वैल्यू निर्दिष्ट कर सकते हैं और फिर इस दिए गए वेक्टर की हमारी रिप्रेजेंटेशन भी बदल जाएगी, इसलिए यह लीनियर कॉम्बिनेशन भी बदल जाएगा।
पिछले लेक्चर में यह भी देखा गया था कि यदि उदाहरण के लिए हम इस वेक्टर को चौथा नहीं मानते हैं, यदि हम इस वेक्टर को कंसिडर नहीं करते हैं तो इसका मतलब है कि हमारे पास यहाँ यह कॉलम नहीं होगा, यह कॉलम हम अभी हटा सकते हैं। तो उस मामले में यह स्थिति थी और इस मामले के लिए अब हम यह देखते हैं कि हमारे पास प्रत्येक कॉलम में एक धुरी है और कोई फ्री वेरिएबल नहीं है, जिसका अर्थ है जब हमारे पास फ्री वेरिएबल नहीं है तो हमें मूल रूप से इस सिस्टम का यूनिक रिप्रेजेंटेशन, यूनिक सॉल्यूशन मिलेगा। और यही आज हम चर्चा करेंगे कि इन तीन वेक्टरों के साथ हमारे पास एक स्पैनिंग सेट है जिसमें ये चार वेक्टर हैं, वे भी स्पैनिंग सेट बनाते हैं। तो अब हम इस विचार के साथ आएंगे कि हमें कितने वास्तविक न्यूनतम वेक्टर की आवश्यकता है ताकि हम दिए गए वेक्टर स्पेस को फैला सकें। उदाहरण के लिए इस मामले में हमने देखा है कि इन तीन वेक्टरों को लेकर हम पूरे वेक्टर स्पेस को फैला सकते हैं। और इसके अलावा मुख्य पॉइंट यह है कि यदि हम इन तीन वेक्टरों को लेते हैं तो हमारे पास हमारे तीनों में से एक वेक्टर का यूनिक रिप्रेजेंटेशन भी है, लेकिन अगर हम चार वेक्टर ले रहे हैं तब भी यह एक स्पैनिंग सेट का निर्माण कर रहा है, लेकिन हमें एक यूनिक रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रहा है। इसलिए इन तथ्यों को ध्यान में रखते हुए अब हम आधार की परिभाषा और आयामों के साथ कंटिन्यू करेंगे। इसलिए आधार एक लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट है जो एक वेक्टर स्पेस को फैलाता है। इसलिए सरल परिभाषा में यह एक स्पैनिंग सेट है क्योंकि इसे पूरे वेक्टर स्पेस भी को फैलाना चाहिए। लेकिन इसके अलावा लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट क्या है? इसलिए आधार और कुछ नहीं बल्कि स्पैनिंग सेट है जिसमें सभी लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर हैं जिन्हें हम आधार कहते हैं। जैसे कि पहले के उदाहरण में हमारे पास इस स्पैनिंग सेट में उन सभी चार वेक्टरों को लेने या केवल उन तीन वेक्टरों को लेने की संभावना है, और लेकिन अगर हम उन तीन वेक्टरों को लेते हैं हम आसानी से उनका पता लगा सकते हैं। वे वेक्टर लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं, लेकिन सेट में उन चार वेक्टरों के होने से सेट लीनियरली डिपेंडेंट हो जाता है, जिसे हम उस थ्योरी के साथ भी देख सकते हैं जिसे हम पिछले लेक्चर में पहले ही विकसित कर चुके हैं। इसलिए वे तीन वेक्टर वे लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं और उन वेक्टरों के लिए हम कह सकते हैं कि वे चार वेक्टर नहीं एक आधार बनाएंगे, क्योंकि चार भी एक स्पैनिंग सेट थे। लेकिन उस उदाहरण में।
तीन का आधार नहीं होगा। तो अब Dimension तो आधार में एलिमेंट्स की संख्या को वेक्टर स्पेस के Dimension कहा जाता है। तो यहाँ कितने Dimension हैं, उस आधार में कितने एलिमेंट हैं जिसे वेक्टर स्पेस का Dimension कहा जाता है। इसलिए ये दो संख्याएं आधार हैं जो वेक्टर का एक सेट है और वह दिया गए वेक्टर स्पैन है। और यहाँ यह संख्या जो वेक्टर स्पेस के Dimension के बारे में बताती है, दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण हैं। यहाँ केवल नोट करने के लिए कि वी में प्रत्येक वेक्टर को वेक्टरों के आधार के लीनियर कॉम्बिनेशन के रूप में यूनिक रूप से लिखा जा सकता है, और इस फैक्ट को हम पिछले उदाहरण के द्वारा भी समझा सकते हैं कि जब हमारे पास आधार है तो आधार का अर्थ है कि आपके पास लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर हैं, और जब आपके पास लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर होते हैं तो वे कोई फ्री वेरिएबल नहीं होंगे। जब हम दिए गए वेक्टर के उस लीनियर कॉम्बिनेशन के बारे में बात करते हैं जो इस भी से एक वेक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं, ताकि जब भी हमारे पास आधार हो तो रिप्रेजेंटेशन भी यूनिक होगी। हमारे स्पैनिंग सेट में लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर होते हैं, रिप्रेजेंटेशन भी यूनिक होगी और वेक्टर स्पेस शून्य होगा। इसलिए यह विशेष मामला है जब हमारे पास केवल एक एलिमेंट शून्य है और हम यह Dimension शून्य के रूप में परिभाषित करते हैं। ठीक है, तो आइए यहाँ उदाहरण लेते हैं वेक्टर स्पेस आर एन, जिसका हम पहले ही अध्ययन कर चुके हैं। हम बात करेंगे कि आर एन एक के आधार क्या हैं, इस वेक्टर स्पेस आर एन का Dimension क्या है। इसलिए हम इन वेक्टर को अब बहुत ही विशेष वेक्टर कंसिडर करते हैं जिसे हम आर एन का मानक आधार कहते हैं। तो इन वेक्टरों को कंसिडर करें और पहला कंपोनेंट एक होने पर एक को निरूपित किया जाता है, अन्य सभी कंपोनेंट शून्य होते हैं, और दो पहला कंपोनेंट शून्य होता है, दूसरे अन्य सभी शून्य। और ई एन में हमारे पास यह एन टी एच में कंपोनेंट एस एक है और अन्य सभी कंपोनेंट शून्य हैं। इसलिए इस तरह हमने इन एलिमेंट्स को परिभाषित किया है। ये एलिमेंट निश्चित रूप से फॉर्म आर एन हैं। इसलिए अब हम नोटिस करेंगे कि ये वेक्टर पहले लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं जिन्हें हम आसानी से देख सकते हैं, और मुझे लगता है हमने पहले भी चेक किया है। इसलिए हमें केवल यह देखना है कि लैम्बडा एक, लैम्बडा दो ई दो और इसी तरह लैम्बडा एन ई एन पर जब हम शून्य वेक्टर पर सेट करते हैं, और हमें इससे बाहर निकलना चाहिए कि लैम्बडा एक शून्य है, लैम्बडा दो शून्य है और सभी यह शून्य के हैं, जो हम इस स्ट्रक्चर के कारण आसानी से देख सकते हैं। हम इस लैम्बडा से यहाँ एक शून्य प्राप्त करेंगे, यहाँ से हमें लैम्डा दो शून्य मिलेगा, और इसलिए तो और इसी तरह देखने के लिए यह ट्राइवल की ये वेक्टर वेक्टर का यह सेट एक लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट बनाते हैं, इसलिए ये सभी वेक्टर लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं। हमें और यह देखना है, इसलिए हमें वेक्टर स्पेस का आधार और Dimension खोजना होगा। इसलिए इसके लिए हमें मूल रूप से स्पैनिंग सेट की आवश्यकता होती है जो स्पैनिंग कर सकता है, जो इन दिए गए वेक्टर के रूप में हमारे वेक्टर स्पेस से किसी भी वेक्टर को रिप्रेजेंट कर सकता है। इसलिए यहाँ यह संभव है या नहीं, हम अब यह चेक करेंगे। इसलिए ये वेक्टर यहाँ दिए गए हैं, एन वेक्टर दिए गए हैं, और अब कोई भी एलिमेंट यदि हम इस आर एन से लेते हैं तो कोई भी यह आर एन है, इसलिए यह इस आर एन का एलिमेंट है। इसलिए यदि हम इस आर एन से कोई व्यापक स्लैश जनरल वेक्टर लेते हैं और जिसे हम यहाँ भी एक भी दो भी तीन भी एन कह रहे हैं, फिर हम देख सकते हैं कि हम इस वेक्टर को इन दिए गए वेक्टरों ई एक ई दो ई एन की सहायता से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इस मामले में आइडिया फिर से सरल है और इसीलिए इसे मानक आधार कहा जाता है। इसलिए इस वी को इस एक टाइम we इस ई के रूप में दर्शाया जा सकता है। दूसरा कंपोनेंट we दो टाइम से दो इस विशेष स्ट्रक्चर के कारण यहाँ इसे वी एक से गुणा किया जाएगा और कहीं नहीं हमें इस जगह पर कुछ भी नहीं मिलेगा क्योंकि अन्य सभी वेक्टरों में शून्य पहले कंपोनेंट के रूप में है। दूसरे वी दो के लिए केवल ही दो दूसरे स्थान पर एक है, अन्य सभी शून्य हैं। तो स्वाभाविक रूप से हम दूसरे स्थान पर इस एक से सिर्फ वी दो प्राप्त करेंगे और इसी तरह हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं या हम पहले ही यहाँ रिप्रेजेंट कर चुके हैं। इस आर एन से कोई भी वेक्टर we इन दिए गए वेक्टरों के लीनियर कॉम्बिनेशन के रूप में ई एक ई दो ई तीन एन। इसलिए यह हमारे पास मौजूद आधार की सभी प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करता है क्योंकि यह एक स्पैनिंग सेट है, क्योंकि हम दिए गए वेक्टर स्पेस के किसी भी वेक्टर को दिए गए वेक्टरों के लीनियर कॉम्बिनेशन के रूप में स्पैन कर सकते हैं और ये वेक्टर भी लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं, इसलिए वे आधार बनाते हैं। इसलिए हमें इस आर एन के लिए एक आधार मिला है। यहाँ वेक्टरों का यह सेट आर एन के लिए एक आधार बनाता है और Dimension अब इस सेट में इन एलिमेंट की संख्या है, इसलिए यहाँ हमारे पास ही एक और दो एन एलिमेंट हैं और इसलिए यह हमें Dimension यहाँ इस वेक्टर स्पेस एन का मिला है। इस उदाहरण में हम सभी के वेक्टर स्पेस के बारे में बात कर रहे हैं। दो गुणा तीन या व्यापक स्लैश जनरल रूप से भी हम चर्चा कर सकते हैं, जैसे या आर गुणा एस मैट्रिसेस। तो आसानी के लिए आइए हम लेते हैं दो गुना तीन, लेकिन आइडिया जिसे हम आर गुणा एस मैट्रिक्स के लिए भी बढ़ा सकते हैं। इसलिए यहाँ सभी दो गुणा तीन मैट्रिक्स के वेक्टर स्पेस के बारे में हम बात कर रहे हैं और अगर हम इन वेक्टरों को कंसिडर करते हैं तो इस पोजीशन में एक और अन्य सभी पोजीशन शून्य हैं।
इसी तरह अब दूसरी पोजीशन पर एक है, अन्य सभी शून्य हैं। और इसी तरह हम इसे कंटिन्यू रखते हैं, यह हमें ये छह मैट्रिसेस मिलते हैं, जहां यह यहाँ पहली पोजीशन पर बैठा है केवल इस मैट्रिक्स में। दूसरे मामले में एक यहाँ बैठा है और अन्य सभी शून्य हैं। और इसी तरह इस विशेष स्ट्रक्चर के साथ फिर से इन दो गुणा तीन मैट्रिसेस के इस वेक्टर स्पेस के लिए मानक आधार हैं। हम पहले ही देख चुके हैं कि यह फॉर्मेट पिछले लेक्चर में वेक्टर स्पेस, इसलिए यहाँ हम अपने आधार और उसके Dimension खोजने के बारे में बात कर रहे हैं। इसलिए ये वेक्टर लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं और दो गुणा तीन मैट्रिसेस के वेक्टर स्पेस को स्पैन करते हैं। वे लीनियरली इंडिपेंडेंट क्यों हैं? फिर से वही तर्क जो हमारे पिछले लेक्चर में था। इसलिए यदि हम उन्हें वेक्टर भी एक भी दो कहते हैं और यह भी तीन, यहाँ यह भी चार और भी पाँच और भी छह है, और फिर वही काम हम करते हैं। हम यहाँ यह लीनियर कॉम्बिनेशन we एक वी दो को इस लैम्बडा छह के साथ लेते हैं और भी छह शून्य के इक्वल है। यह यहाँ शून्य मैट्रिक्स है, इसलिए यह शून्य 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 के अलावा कुछ भी नहीं है। जब हम इस लैम्बडा एक वी एक लैम्बडा से वी दो और लैम्बडा छह को कंप्यूट करते हैं तो हमें लैम्बडा एक के साथ यहाँ एक मैट्रिक्स मिलेगा। यह लैम्बडा दो लैम्बडा तीन लैम्बडा चार और लैम्बडा पाँच लैम्बडा छह शून्य के इक्वल है। और अब इन प्रविष्टियों की तुलना करने पर हमें मिलेगा लैम्बडा एक इक्वल शून्य लैम्बडा दो इक्वल शून्य लैम्बडा तीन शून्य लैम्बडा चार शून्य है, लैम्बडा पाँच शून्य है, लैम्बडा छह शून्य है। इसलिए वे लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर हैं। इसलिए ये लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर हैं। दूसरा, हमें यह चेक करना है कि वे इस मैट्रिसेस के वेक्टर स्पेस को दो गुणा तीन में स्पैन करते हैं। इसलिए स्वाभाविक रूप से वे ऐसा करते हैं क्योंकि यदि हम किसी भी वेक्टर को कंसिडर करते हैं तो इन दो गुणा तीन मैट्रिसेस से किसी भी मैट्रिक्स को हम वेक्टर कहते हैं। इसलिए हम यहाँ कुछ भी लेते हैं, उदाहरण के लिए दो गुणा तीन, तो यह इस स्पेस से एक व्यापक स्लैश जनरल मैट्रिक्स है दो गुणा तीन, और इस दिए गए वेक्टर की मदद से हम इन टर्म्स पर आसानी से एक्सपेंड कर सकते हैं, जैसे कि अब पहले वाले से गुणा किया जाना चाहिए और इस बी को दूसरे से गुणा किया जाना चाहिए, और इसी तरह आगे अगर हम इसे कंटिन्यू करते हैं तो यह इस वेक्टर स्पेसेस से इस जनरल वेक्टर की रिप्रेजेंटेशन है और यह दर्शाता है कि हम इन दिए गए वेक्टरों की टर्म्स पर किसी भी वेक्टर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं जिसकी संख्या छह है। तो निष्कर्ष यह है।
कि ये वेक्टर इस वेक्टर स्पेस के लिए एक आधार बनाते हैं और Dimension कुछ भी नहीं है। लेकिन यहाँ प्रोडक्ट यह है दो गुणा तीन। हमारे पास यह छह मैट्रिसेस हैं, इसलिए Dimension छह है, जिसे हम आर गुणा एस मैट्रिसेस के लिए भी सामान्यीकृत कर सकते हैं। आइडिया वही है। एक और उदाहरण जहां हम वेक्टर स्पेस के बारे में बात कर रहे हैं, यह पी एन टी सभी पॉलिनॉमियल्स की डिग्री के इक्वल से कम है और फिर से हमने इस उदाहरण को देखा है कि यह वेक्टर स्पेस बनाता है। और अब हम यहाँ सेट के बारे में बात कर रहे हैं। एक टी टी स्क्वायर और इसी तरह टी एन। इसलिए ये एन प्लस एक पॉलिनॉमियल्स राइट हैं, ये एन प्लस एक पॉलिनॉमियल्स हैं। हमने लिया है और हम दावा करते हैं कि यह वास्तव में पी एन टी के लिए एक आधार है और कारण फिर से स्पष्ट क्यों है, हमें यह चेक करना होगा कि ये लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं जिन्हें हम चेक कर सकते हैं जैसा कि हमने अन्य उदाहरणों के लिए किया है। लैम्डा एक टाइम तो एक लैम्डा दो टाइम्स टी लैम्डा तीन टाइम्स टी स्क्वायर और इसी तरह अगर यह शून्य पर सेट किया जाएगा और यह केवल तभी संभव है जब ये सभी लैम्डा शून्य के रूप में हो तो स्वाभाविक रूप से ये पी एन टी के लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर हैं। दूसरा, हमें यह चेक करना है कि इस पी एन टी से कोई भी पॉलिनॉमियल फॉर्म हम इन वेक्टरों की सहायता से उस पॉलिनॉमियल को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो फिर यहाँ यदि हम कोई पॉलिनॉमियल लेते हैं तो मान लें कि यह ए शून्य एक टी ए दो टी स्क्वायर है, जो एक व्यापक स्लैश जनरल पॉलिनॉमियल है जो हमारे पास इस स्पेस में है। पी एन टी वे एन से कम या उससे कम या एन के इक्वल डिग्री वाले पॉलिनॉमियल हैं। इसलिए उदाहरण के लिए हमने यह व्यापक स्लैश जनरल पॉलिनॉमियल लिया है और इन दिए गए पॉलिनॉमियल की सहायता से हम इसे आसानी से उपयोग कर सकते हैं ताकि ये शून्य जिसे इस एक से गुणा किया जा सके और यह ए एक इस टी के साथ, ए दो इस टी स्क्वायर के साथ और इसी तरह, इसलिए कि इनमें से एक लीनियर कॉम्बिनेशन वेक्टर दिया गया है। इसलिए हम इस सेट या इस स्पेस के किसी भी एलिमेंट को इन दिए गए वेक्टरों के लीनियर कॉम्बिनेशन के रूप में यहाँ पी एन टी को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसलिए यह सेट फिर से पी एन टी के लिए एक आधार बनाता है जिसे हम बाद में और अधिक स्पष्टीकरण पर भी आएंगे। आधार यूनिक नहीं है, इसलिए यह है एक सेट जो आधार बनाता है। हम आधार लिख रहे हैं, अन्य सेट भी हो सकते हैं जो आधार भी बना सकते हैं, जैसे पहले उदाहरण।
के उदाहरण में जो हमने शुरू किया था, हमारे पास वे तीन वेक्टर थे जो आधार बनाते हैं और वे मानक आधार नहीं थे, इसलिए हम उदाहरण के लिए एक शून्य शून्य और शून्य एक को आर तीन के लिए चुन सकते हैं और यह शून्य शून्य एक, इसलिए यह भी आर तीन के लिए आधार बनाता है। और जो उदाहरण हमने देखा है कि एक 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 जो एक वेक्टर था, दूसरा एक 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 शून्य था और तीसरा एक शून्य शून्य था, इसलिए वह मानक आधार नहीं था बल्कि वे आधार भी थे, इसलिए आधार यूनिक नहीं है। हमारे पास एक अलग से हो सकता है मुख्य प्रॉपर्टीज एलिमेंट्स हैं, इन्हें लीनियरली इंडिपेंडेंट होना चाहिए जो कि एक प्रॉपर्टी है, और दूसरा यह होना चाहिए कि वे पूरे वेक्टर स्पेस को स्पैन करें। इसलिए यहाँ हमने देखा है कि ये इस पीएनटी का आधार हैं और यहाँ Dimension इस आधार में एलिमेंट्स की संख्या है जो वर्तमान में n प्लस एक है, इसलिए हमारे पास Dimension n प्लस एक है। एक अन्य उदाहरण जहां हम यहां अपनी समस्या को फिर से विजिट करेंगे, यहां x होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन के इक्वल शून्य है और हम जानते हैं कि एक होमोजीनियस लीनियर सिस्टम का सॉल्यूशन सेट भी एक वेक्टर स्पेस बनाता है। तो यहाँ यह ए यह वाला था। इस उदाहरण के बारे में हम पहले ही इसे पर चर्चा कर चुके हैं और हम इसे इस एशलोन फॉर्म रूप में रिड्यूस कर सकते हैं जो कि यूज्ड एशलोन फॉर्म से भरा हुआ है और जो हमें बताता है कि ये x एक x दो x तीन x चार चुनकर, क्योंकि हमारे पास यहाँ फ्री वेरिएबल हैं इसलिए यह यहाँ एक पिवट है, यहाँ पिवट है, लेकिन इस कॉलम में यहाँ पिवट नहीं है, इसमें भी कोई पिवट नहीं है, इसलिए हमें इस x2 और इस x5 को फ्री वेरिएबल के रूप में चुनकर अल्फा एक और अल्फा दो के रूप में चुनना होगा। हम अन्य सभी x1 x x2 x3 और x4 को कंप्यूट कर सकते हैं और जब हम कंबाइन करते हैं तो हमें यह इक्वेशन यहाँ मिलता है कि x1 x2 x3 x4 और कुछ नहीं बल्कि अल्फा एक टाइम्स यह माइनस दो एक शून्य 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 और अल्फा दो टाइम्स यह वेक्टर है। तो हमने देखा कि इन दो वेक्टरों की मदद से हम पूरे से को जनरेट कर सकते हैं। इसे x का पूरा सॉल्यूशन सेट शून्य के के इक्वल है क्योंकि हमें इन अल्फास को यहाँ और किसी भी अल्फा के लिए संख्याओं को बदलते रहने की ज़रूरत है जो भी हम चुनते हैं। यह ए एक्स का सॉल्यूशन शून्य के इक्वल है, इसलिए इसे x का हर संभव सॉल्यूशन शून्य के इक्वल है। हम इन दो वेक्टरों का उपयोग करके जनरेट कर सकते हैं और इन दो वेक्टरों को देखकर हम आसानी से पहचान सकते हैं कि ये लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर हैं जिन्हें हम औपचारिक रूप से भी साबित कर सकते हैं।
कि हम जानते हैं कि इस लीनियर कॉम्बिनेशन सेट की मदद से दो शून्य और इसका अर्थ होगा कि वे गुणांक लैम्बडा एक लैम्बडा दो शून्य के इक्वल है। इसलिए ये दो वेक्टर लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं और उनके लीनियर कॉम्बिनेशन से हम सॉल्यूशन सेट के किसी भी वेक्टर को जनरेट कर सकते हैं। तो इसका मतलब है कि ये दो वेक्टर एक आधार बनाते हैं, क्योंकि यह उस आधार की प्रॉपर्टी है जिसे हम इन दोनों की मदद से या इन दो वेक्टरों के लीनियर कॉम्बिनेशन के रूप में सेट किए गए इस सॉल्यूशन सेट के किसी भी एलिमेंट को जनरेट कर सकते हैं। और ये दो वेक्टर लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं, इसलिए वे सॉल्यूशन सेट को स्पैन करते हैं और ये दो वेक्टर लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं और इसलिए वे एक आधार बनाते हैं ताकि ये वेक्टर सॉल्यूशन जनरेट कर सके। ये हैं और यह और ये वेक्टर लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं, इसलिए ये वेक्टर यहाँ नल स्पेस का आधार बनाते हैं, इसलिए हम इसे सॉल्यूशन सेट कहते हैं। एक विशेष नाम था जिसे हम नल स्पेस कहते हैं। यह वेक्टर स्पेस है जिसे नल स्पेस कहा जाता है, इसलिए ये वेक्टर ए के नल स्पेस और ए के इस नल स्पेस के Dimension के लिए एक आधार बनाते हैं। इस विशेष मामले में इसके दो जिसके नाम है इसको नलिटी कहा जाता है, इसलिए नलिटी और कुछ नहीं है, बस ए के नल स्पेस का Dimension है। इन आधारों और Dimension के बारे में हमारे पास जो अवलोकन हैं उनके आधार पर कुछ उपयोगी रिजल्ट हैं। इसलिए भी को इस फाइनाइट Dimension n का एक वेक्टर स्पेस होने दें, इसलिए वेक्टर स्पेस का Dimension n है। भी में कोई भी n प्लस एक या अधिक वेक्टर लीनियरली डिपेंडेंट हैं, इसलिए यह एक और अच्छा रिजल्ट है जिसे हम साबित नहीं करने वाले हैं। ये सभी रिजल्ट लेकिन कोई भी कुछ सरल उदाहरणों की मदद से कम से कम यह अंदाजा लगा सकता है कि ये रिजल्ट कैसे सही है। इसलिए यहाँ हमारे उदाहरण में कोई n प्लस एक भी है जिसे हमने आज इस लेक्चर में शुरू किया है। हमारे पास वे चार वेक्टर थे, लेकिन वे लीनियरली डिपेंडेंट थे और वह स्पैनिंग सेट था, लेकिन यह लीनियरली डिपेंडेंट सेट था, इसलिए यह आधार नहीं था, इसलिए उनके वेक्टर चार थे, जबकि हमने उन तीन वेक्टर को पहले तीन वेक्टर लेते हुए देखा है जो लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट और स्पैनिंग सेट भी बनाते हैं, तो वह आधार था, इसलिए आधार में वेक्टर आर तीन के लिए तीन थे और इसलिए यदि चार वेक्टर हैं जो कि स्पैन आर तीन हैं तो वे एक आधार नहीं हो सकते, क्योंकि आर तीन से चार वेक्टर उन्हें लीनियरली डिपेंडेंट होना चाहिए। यह यहाँ रिजल्ट है, इसलिए कोई भी n plus एक या अधिक वेक्टर जो हम V में लेते हैं लीनियरली होना चाहिए, वे लीनियरली डिपेंडेंट होना चाहिए। इसलिए वेक्टर स्पेस के लिए जिसका Dimension n है, हम n से अधिक लीनियरली इंडिपेंडेंट प्राप्त नहीं कर सकते हैं। यदि हम कोई n plus एक या अधिक लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट लेते हैं तो वे लीनियरली डिपेंडेंट होंगे। जब n n elements के साथ V का आधार होता है तो एक और सुंदर रिजल्ट है कि हमें आधार के लिए एलिमेंट चुनने की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। हम कोई भी n element ले सकते हैं, लेकिन वह सेट लीनियरली इंडिपेंडेंट होना चाहिए। इसलिए कोई भी सेट जिसमें n linearly independent vector हो वह एक आधार होगा, क्योंकि आधार के लिए यह स्वचालित रूप से किसी भी n vector को चुनने के साथ स्पैनिंग सेट होंगे जो लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं, जो कि आधार और कोई स्पैनिंग सेट होंगे। V1 v2 v3 vn n element के साथ फिर से वही चीज n element के साथ स्पैनिंग सेट के रूप में, इसलिए यह भी आधार होगा। इसलिए यदि एक वेक्टर स्पेस का परिमित आधार है तो उसके सभी आधारों में एलिमेंट्स की संख्या समान है, जो एक और सुंदर रिजल्ट है कि यदि हमारे पास आधार में एलिमेंट्स की संख्या है, इसलिए जो जब भी आपके पास अलग अलग आधार सेट हैं, लेकिन उनके पास एलिमेंट्स की संख्या समान होगी, क्योंकि वह n है, यही Dimension है। इसलिए हम जो भी आधार लेते हैं वेक्टर स्पेस का Dimension n ही है। फिर सेट में n element होने चाहिए और एक वेक्टर स्पेस के किसी भी आधार पर एलिमेंट्स की संख्या को वह Dimension कहा जाता है जिस पर हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं। उदाहरण के लिए हम चार वेक्टर का यह उदाहरण लेते हैं और वे R4 का आधार बनाते हैं। यह सेट R4 का आधार बनाता है, जबकि वे ध्यान देते हैं कि दिए गए वेक्टर लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं कि हम आसानी से चेक कर सकते हैं कि जब भी हमारे पास ऐसा विशेष स्ट्रक्चर होता है तो वे लीनियरली इंडिपेंडेंट होते हैं। इसलिए सभी एक और फिर ये तीन वाले दो और एक, इसलिए वे एक आधार बनाते हैं जिसे हमने इस R3 के मामले में उदाहरण के लिए देखा है। यह आधार बनाता है क्योंकि ये लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं और हम जानते हैं कि R4 का Dimension चार है, इसलिए हमें चेक करने की आवश्यकता नहीं है। हमें चेक करना है कि वे लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं और इसलिए संख्या में, क्योंकि R4 का Dimension भी हम जानते हैं, इसलिए हमारे पास R4 से चार लीनियरली कोई चार लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर हैं। न केवल ये चार वेक्टर, हम किसी भी चार लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर को चुन सकते हैं जो यहाँ दिए गए वेक्टर पर आधार बनाएंगे। वे लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं और फिर इसका एक आधार होना चाहिए क्योंकि Dimension चार है और हमारे पास यह चार लीनियरली डिपेंडेंट वेक्टर हैं।
इस चार वेक्टर को इस आर तीन में कंसिडर करते हैं, इसलिए यदि हम कंसिडर करते हैं कि ये चार वेक्टर आर तीन से हैं और हम जानते हैं कि आर तीन का Dimension तीन है, इसलिए जब Dimension तीन होते हैं तो इन वेक्टरों को लीनियरली डिपेंडेंट होना चाहिए, क्योंकि वे लीनियरली इंडिपेंडेंट हो सकते, क्योंकि यदि वे लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं तो वे आधार भी बना सकते हैं। यदि वे लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं तो वे आर तीन को स्पैन हैं, तब वे भी आधार बना सकते हैं, लेकिन आधार में केवल तीन एलिमेंट्स होंगे, तीन से अधिक एलिमेंट्स नहीं होंगे। इसलिए यहाँ हमारे पास चार एलिमेंट हैं, इसलिए निश्चित रूप से वे लीनियरली डिपेंडेंट हैं, जिसे हम आर तीन के Dimension से निष्कर्ष निकाल सकते हैं जो कि तीन है, इसलिए इसका आधार नहीं हो सकता, इसके सेट में चार एलिमेंट्स नहीं ही सकते। ठीक है, तो निष्कर्ष स्लैश कंक्लूजन यह है कि हमारे पास Dimension है जो वेक्टर स्पेस V में लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टरों की अधिकतम संख्या है और वेक्टर स्पेस को स्पैन करने वाले लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टरों के सेट के रूप में आधार है। तो ये रेफरेंसेस हैं जिनका उपयोग लेक्चर तैयार करने के लिए किया गया है और आपका बहुत बहुत धन्यवाद।